महिंद्रा थार वर्शस महिंद्रा पीकप तो जिनको भी थार पसंद लाइक करो और जिनको पीकप पसंद कमेंट करो अगर दोनों की लोंच की बात करे तो महिंद्रा थार 2010 में लोंच हुई थी और महिंद्रा पीकप साल 2000 में लोंच हुई थी वोई अगर दोनों के इंजिन की बात करें तो थार आती है 2189 CC प्रस 4 सिलेंडर 130 BHP के इंजिन के साथ और पीकप आती है 2560 CC प्रस 4 सिलेंडर 45 BHP के साथ वोई अगर माईलेज की बात करें तो थार 15 km पर लीटर का माईलेज देती है और पीकप 14 किलोमेटर पर लीटर का मैलेज देती है वोई अगर दोनों की स्टार्टिंग प्राइस की बात करें तो थार की स्टार्टिंग प्राइस रूँ होती है 10 लाग से और पीकप की स्टार्टिंग प्राइस रूँ होती है 9 लाग से वोई अगर दोनों की टोप स्वीड की बात करें तो महिंद्रा थार की टोप स्वीड है 155 किलोमेटर परती गंटा और पिकप की टोप स्वीड है 80 किलोमेटर परती गंटा वोई दोनों में से आपकी फेवरेट कार कौन से कमेंट में जुरू बताना